याद कैसे करेंगे? हम करेंगे कि देखो sludge है, sludge में क्या आ रहा है? देखो एक एल आ रहा है, एक डी आ रहा है, एल और डी, एल फॉर लोअर और डी फॉर डाउन। तो लोअर और डाउन दोनों का मतलब क्या होता है? दोनों का मतलब होता है नीचे, है ना? तो दोनों का मतलब होता है नीचे। नीचे कौन सी चीज बैठ जाएगी? नीचे बैठ जाएगी sludge. तो देखो sludge में एल आ रहा है, sludge में डी आ रहा है, एल और डी से होता है लोअर और डाउन। लोअर का मतलब भी नीचे होता है, डाउन का मतलब भी नीचे होता है। तो नीचे कौन बैठेगा? नीचे बैठेगा sludge. समझ गए? तो ऐसे याद कर सकते हो। दूसरा एनारोबिक और एरोबिक डाइजेशन, इसमें भी कंफ्यूजन होता है कि कौन सा अंदर होता है कौन सा बाहर होता है। तो अगर तुम एनारोबिक की बात करो तो एनारोबिक डाइजेशन में आ रहा है ए और एन, ए और एन से क्या बन गया? ए एन से हो गया अंदर। तो अंदर क्या होता है? ए और एन से क्या हो गया? एनारोबिक डाइजेशन। तो एनारोबिक डाइजेशन अंदर होता है और एरोबिक डाइजेशन बाहर होता है। ऐसे sludge नीचे बैठ जाता है और scum ऊपर तैरता रहता है। ठीक, तो ऐसे आप याद कर सकते हो।